हेलो फ्रेंड्स, मैं किरण यूपी competitionroof में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, जैसे कि हमने पारिस्थितिकी एवं पर्यावरण की सीरीज़ को स्टार्ट किया है, आपकी सभी प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टि से जो कि अति महत्वपूर्ण है। चलिए उसी क्रम में आज आगे बढ़ाते हुए शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। आज का पहला क्वेश्चन है, खाद्य श्रृंखला के आधार पर जीवधारी होते हैं। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, प्रकाश संश्लेषी पादप। नेक्स्ट क्वेश्चन, घास स्थल पारिस्थितिकी तंत्र में संख्या का पिरामिड होता है। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, घास स्थल पारिस्थितिकी तंत्र में है जो दोस्तों संख्या का पिरामिड होता है वो हमेशा सीधा होता है, क्योंकि जो घास होती है वो काफ़ी मात्रा में होती है, उसके खाने वाले उससे कम होते हैं और उनको भी खाने वाले और कम होते हैं। तो इस प्रकार देखा जाए तो घास स्थल पारिस्थितिकी तंत्र में जो संख्या का पिरामिड है वो सीधा बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दस प्रतिशत का नियम देने वाले वैज्ञानिक हैं। इसका सही आंसर है option number B, Lindeman. Next question, जीवों के खाद्य स्वभाव में जितनी विविधता होगी खाद्य श्रृंखला उतनी ही होगी। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, अधिक लंबी। नेक्स्ट क्वेश्चन, पारितंत्र में ऊर्जा का प्राथमिक स्रोत है। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, सूर्य का प्रकाश। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी भी पारितंत्र में कालांतर में जीवों की संख्या स्थिर हो जाती है। जीवों की संख्या स्थिर होने का कारण है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी। देखिए दोस्तों, पारितंत्र में जो जीवों की संख्या स्थिर है वो अपघटक, उत्पादक, पर्णहरित सबकी वजह से होती है, यानी कि इसका सही आंसर है option number D. Next question, किसी पारितंत्र में होते हैं। दोस्तों किसी पारितंत्र में होते हैं जैविक और अजैविक पदार्थ। इसके लिए ऑप्शन सही होगा ऑप्शन नंबर डी, जैविक और अजैविक पदार्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन, वन्य जीवों को मारने तथा वनों को काटने से होता है। दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी। वन्य जीवों को मारने तथा वनों को काटने से मृदा अपरदन, बाढ़ आना, सूखा पड़ना, ये सभी घटनाएँ होती हैं, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर डी आंसर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा पारितंत्र प्राकृतिक है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, घास का स्थल। देखिए दोस्तों, गेहूं का खेत है, गेहूं का खेत यानी गेहूं लगाए जाते हैं, आम का बाग भी लगाया, आम का पेड़ भी लगाए जाते हैं, एक्वेरियम भी तैयार किया जाता है, तो ये सब कृत्रिम हैं। और ऑप्शन नंबर सी घास का स्थल, ये सही आंसर है, ये प्राकृतिक पारितंत्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जैवमंडल में एक ही जाति की संख्या को कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, एक से अधिक जातियों का समूह जो किसी स्थान पर रहता है उसे कहते हैं। दोस्तों ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान दें। एक से अधिक जातियों का समूह जो किसी स्थान पर रहता है उसे कहते हैं जैव समुदाय। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, इकोलॉजी शब्द को देने वाले थे। दोस्तों इसका सही आंसर होगा option number A, E, E Haeckel. E Haeckel ecology शब्द देने वाले पहले व्यक्ति थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रकाश संश्लेषण द्वारा ऊर्जा का कितना प्रतिशत भाग रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित हो जाता है? दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, एक से दो परसेंट। दोस्तों इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए। प्रकाश संश्लेषण द्वारा ऊर्जा का कितना प्रतिशत भाग रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित हो जाता है? एक से दो प्रतिशत भाग प्रकाश ऊर्जा का एक दो, एक से दो प्रतिशत भाग क्या होता है? रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रचना एवं कार्य की दृष्टि से जैव समुदाय एवं वातावरण एक तंत्र की भांति कार्य करते हैं, इसे कहते हैं। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, पारितंत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक पारितंत्र में शैवाल हरिकाई का स्थान होता है। इसका सही आंसर है उत्पादक। देखिए जो हरिकाई होती है, शैवाल जो होते हैं वो उत्पादक होते हैं, क्योंकि ये भी क्या करते हैं, प्रकाश संश्लेषण काम करते हैं और क्या करते हैं, अपना भोजन खूब खुद बनाते हैं, इसलिए उत्पादक होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक पारितंत्र में मानव व जंतु होते हैं। दोस्तों जो मानव और जंतु होते हैं वो उपभोक्ता होते हैं, जबकि पेड़ पौधे क्या होते हैं, उत्पादक होते हैं। चलिए दोस्तों हम अपनी वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। दोस्तों आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी कृपया नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएँ। और दोस्तों इसी तरह की वीडियो और भी आप चाहते हैं कि ये सीरीज़ आपको पसंद आ रही है तो दोस्तों बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें। और दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक एवं शेयर भी करें। धन्यवाद दोस्तों देखने के लिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।